नमस्कार। tihar jail में सजा काट रहे बाहुबली नेता शहाबुद्दीन को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है कि शहाबुद्दीन की जो पैरोल थी वो मंजूर हो गई है और अब वो अपनी मर्जी से अपने परिवार वालों से मिल सकेंगे। लेकिन इसमें भी अब एक पेच फंसा हुआ है। ये मुलाकात दिल्ली में होगी और ये मुलाकात हर दिन केवल 30 मिनट के लिए ही होगी। मतलब शहाबुद्दीन दिल्ली में अपने परिवार से केवल हर दिन 30 मिनट ही मिल सकेंगे, या तो एक दिन में मिल सकते हैं या फिर अलग-अलग दिन ये मुलाकात हो सकती है। लेकिन इसमें भी एक शहाबुद्दीन के सामने परेशानी आ गई है कि आ, इसको लेकर दरअसल शहाबुद्दीन बिहार के हैं और बिहार की राजनीति, बिहार में दरअसल उनके पिता का भी निधन हो गया था, जिसको लेकर शहाबुद्दीन ने ये अर्जी लगाई थी कि उन्हें उनके परिवार से मिलने दिया जाए, उनके परिवार में परेशानी है जिसके साथ जिसकी वजह से उन, उनको उनके परिवार से मिलने दिया जाए। अब उनकी जो पैरोल है वो मंजूर हो गई है, अब उन्हें अपने परिवार से मिलने की अनुमति कोर्ट के द्वारा मिल गई है। लेकिन परेशानी ये है कि शहाबुद्दीन को दिल्ली में मिलने की ही अनुमति मिली है और, और शहाबुद्दीन बिहार के रहने वाले हैं, तो शहाबुद्दीन दिल्ली में आए या फिर बिहार में जाएंगे, दोनों जगह से किसी एक जगह में ही जा सकते हैं। लेकिन बिहार पुलिस और दिल्ली पुलिस दोनों ने ही सुरक्षा की गारंटी शहाबुद्दीन की नहीं दी है। दोनों ने ही कहा है कि हम शहाबुद्दीन की सुरक्षा की गारंटी नहीं लेते हैं, अगर वो आएंगे और उन पर कोई किसी तरह का हमला होता है या फिर कुछ घटना घटती है तो उसके जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे। और इसी बात को देखते हुए शहाबुद्दीन अभी tihar jail में ही हैं और वो बाहर नहीं आ रहे हैं, क्योंकि उन्हें भी किसी तरह की आशंका, किसी तरह की घटना का घटना की आशंका है। इसी के चलते शहाबुद्दीन अभी जेल में ही हैं और अपने परिवार से अभी नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि दिल्ली पुलिस और बिहार पुलिस दोनों ने ही सुरक्षा की गारंटी नहीं ली है। इसी वजह से दिल्ली हाईकोर्ट ने उनकी सुरक्षा को देखते हुए ये कहा है कि जब तक सुरक्षा की गारंटी नहीं मिलेगी तब तक शहाबुद्दीन को जेल से बाहर नहीं निकाला जाएगा। ये एक शहाबुद्दीन को लेकर बड़ी खबर है। आपको बता दें कि शहाबुद्दीन के ऊपर बिहार में दो भाइयों को तेजाब से नहलाने का आरोप था, उसके बाद में उनकी हत्या हो गई थी, जिसको लेकर काफ़ी बवाल हुआ था, आप सबको पता होगा। और उसी के आरोप में शहाबुद्दीन अभी tihar jail में है। और tihar jail से बाद में जब शहाबुद्दीन ने अपने पिता की मौत के बाद जब ये बोला कि वो अपने परिवार से मिलना चाहते हैं, अपनी माँ से मिलना चाहते हैं, तो दिल्ली हाईकोर्ट ने उनकी बात को माना और उन्हें पैरोल पर जाने, बाहर जाने के लिए अनुमति दी। लेकिन दिल्ली में ही ये शर्त, ये शर्त थी कि वो दिल्ली में ही अपने परिवार से केवल मिल सकेंगे और हर दिन केवल 30 मिनट ही अपने परिवार से मिल सकेंगे। लेकिन अब दिल्ली पुलिस और बिहार पुलिस दोनों की, दोनों ने जब अपने हाथ वापस खींच लिए हैं उनकी सुरक्षा को लेकर, तो अब ये सवाल है कि क्या अब शहाबुद्दीन tihar jail से बाहर आएंगे और क्या दिल्ली पुलिस उनके परिवार को देखते हुए जिस तरह की परेशानी उनके साथ है, क्या दिल्ली पुलिस उनकी सुरक्षा की गारंटी लेगी? क्योंकि अभी तक दिल्ली पुलिस और बिहार पुलिस दोनों ने ही उनकी सुरक्षा की गारंटी नहीं ली है और इसी वजह से शहाबुद्दीन डर की वजह से जेल से बाहर नहीं आ रहे हैं। और हाईकोर्ट ने भी ये माना है कि अगर दिल्ली पुलिस या बिहार पुलिस उनकी सुरक्षा की गारंटी नहीं लेगी तो फिर उन्हें बाहर भेजना सही नहीं होगा और इसी के चलते शहाबुद्दीन अभी अपने परिवार से नहीं मिल पा रहे हैं।